ऑलराइट, तो स्टार्ट कर रहे हैं with the PT 365 discussion of economy. ये डे सिक्स है इस डिस्कशन में Economy के। तो आज का जो थोड़ा पार्ट रहेगा Agriculture वगैरह भी रहेगा, तो एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी से भी लिंक करते रहेंगे उस पार्ट को, और ज्योग्राफी से भी अगर हो सकता है तो लिंक करेंगे। अगर आप लोगों के पास भी कोई इन्फॉर्मेशन है तो शेयर करना। That being said, चलो स्टार्ट करते हैं। लास्ट टॉपिक हम लोगों ने रेमिटेंस डिस्कस कर लिया था। हम लोगों ने देखा था ये जो Remittances का एक रिपोर्ट है जो कि वर्ल्ड बैंक निकालता है, माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ। इसके according India was the highest remittance receiver, followed by Mexico and then by China. In terms of states तो महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा F D I remittances receive करता है after Kerala and then Tamil Nadu third पे है, राइट। और कौन सी कंट्री से सबसे ज़्यादा था, तो हम लोगों ने देखा था यूनाइटेड स्टेट्स से सबसे ज़्यादा आ रहा है, फिर यूएई है और लास्ट में यूनाइटेड किंगडम। तो ये टॉप टॉप थ्री कंट्रीज है जिनसे हमें पैसा आ रहा है, ठीक है। ऑलराइट, फिर इसी से ही रिलेटेड एक एस्पेक्ट देखो, एक स्कीम हमें पता होनी चाहिए which is the which is known as a liberalise remittance scheme. तो I am sure economy में सबने इसके बारे में एक बार तो ज़रूर पढ़ा होगा, बट रिसेंटली ये न्यूज़ में था because government ने क्या किया, जो payment high net worth individuals credit card के थ्रू फॉरेन कंट्रीज में कर रहे थे उसको अब LRS के परव्यू के अंडर ले लिया गया है। पहले क्रेडिट कार्ड से जो पेमेंट्स हो रही थी वो इसके परव्यू के अंडर नहीं थी, राइट। तो ये जो स्कीम है या ये जो चेंज अब अभी हुआ है, ये कॉमन मैन की लाइफ में कोई इफेक्ट नहीं करा। ये थोड़ा वो अमीर जो लोग हैं जिन हाई नेट वर्थ वाले इंडिविजुअल्स हैं उनके लिए थोड़ी प्रॉब्लम है, इसलिए वो थोड़ा शोर मचा रहे थे, राइट। तो ये पता होना चाहिए क्या है लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम। तो बेसिकली लिबरलाइज रेमिटेंस आपको पता लग गया, रेमिटेंस मतलब वो पैसा जो कि कुछ कंट्री के लोग जो हैं वो दूसरी कंट्री में भेजते हैं, right. Not against some purchase of goods, simply अपने फैमिली मेम्बर को भेज दिया फॉर their maintenance, या let's say कोई उनका बच्चा बाहर पढ़ रहा है उसके एजुकेशन के लिए उन्होंने वो पैसा बाहर भेज दिया। तो इंडिया से बाहर भी जब ये ऐसा पैसा जाता है तो उसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शन है, राइट। तो ये पता होना चाहिए हमें। अब ये जो लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम है, this came under the foreign exchange management act rules 2000, ठीक है। तो आपको पता है हमारा फेमा एक्ट है, है ना, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 का है। उसके अंदर हम लोगों ने ये रूल्स डिफाइन किए हैं। तो उसमें क्लियरली बोला गया है कि अगर आप टू लाख फिफ्टी थाउजेंड जो डॉलर्स हैं उससे बियॉन्ड अगर पेमेंट करते हो, पेमेंट करने की कोशिश करते हो, तो उस पर बहुत सारे रेस्ट्रिक्शन, टैक्सेस वगैरह देने पड़ते हैं, ठीक है। इससे अंडर में अगर आप रहते हो तो आप लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के थ्रू पैसे भेज सकते हो ईजिली, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर आप इससे ऊपर पैसा भेजने की कोशिश करो तो you will have to take the permission of RBI, ठीक है।
तो ये याद रखना, अभी तक क्या चल रहा था, बाकी जितना भी पेमेंट था वो सब इसके थ्रू हो रहा था, उसके ऊपर कुछ आपको tax tax collection at source हो रहा था, मतलब जब भी आप कोई पेमेंट करते हो बाहर या रेमिटेंस भेजते हो उसके ऊपर आपको कुछ amount of tax collected at source आपसे ले लिया जाता था, ठीक है, आपसे वहीं पे टैक्स कलेक्ट कर लिया जाता था जब आप किसी को बाहर पेमेंट कर रहे हो, राइट। बट ये चीज़ केवल अभी तक क्रेडिट कार्ड के ऊपर नहीं थी, बाकी जितनी भी पेमेंट आप कर रहे थे चाहे डेबिट कार्ड से करो वो सब इसके परव्यू के अंडर था, बट क्रेडिट कार्ड नहीं था। ये जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल से बाहर जाके मोटा मोटा शॉपिंग करके आते थे और उनको कोई टी जो टैक्स कलेक्शन एट सोर्स जो है ये नहीं देना पड़ता था, ठीक है, टीसीएस बोलते हैं इसको, तो वो नहीं देना पड़ता था। तो गवर्नमेंट को लगा नहीं ये चीज़ तो गलत है, ये बहुत सारा टैक्स बचा रहे हैं तो हमें इनको भी टैक्स कर देना चाहिए, ठीक है। तो याद रखना कौन से एक्ट के अंदर बनाई है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है नाइनटीन नाइनटीन का, 1999 का, उसके अंदर हम लोगों ने रूल्स बनाए और उस रूल्स के थ्रू लिबरलाइज Remittance स्कीम जो है ये एग्जिस्टेंस में आया। इसके अंदर two lakh fifty thousand US dollars का एक कैप लगाया हुआ है, उसके अगर बियॉन्ड आप पेमेंट करने की कोशिश करोगे तो आपको आरबीआई से परमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो अब टीसीएस की बात कर लेते हैं, टीसीएस क्या है? तो ये जो टीसीएस है टैक्स कलेक्शन एट सोर्स, एक ऐसा टैक्स है जो कि कलेक्ट किया जाता है by seller of selected goods and services from the buyer, ठीक है। जैसे अगर मैं कोई सामान बेच रहा हूँ, आपसे जो पेमेंट लूँगा उसमें ही ऑलरेडी एक टैक्स भी कलेक्ट कर लूँगा आपसे, राइट, और वो टैक्स डायरेक्टली गवर्नमेंट को चला जाएगा, राइट। जब फिर आप अपना रिटर्न फाइल करोगे वहाँ पे आप उसमें से कोई रिफंड अगर क्लेम करना है तो आप वहाँ से इसको क्लेम कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा लेट्स से अगर फॉरेन रेमिटेंस के कंटेक्स्ट में बोले तो अगर लेट्स से मैं कोई पर्सन हूँ जो कि किसी दूसरे पर्सन को यूएस में जो बैठा है उसको कुछ पैसे भेज रहा हूँ फॉर लेट्स से उसकी मेंटेनेंस के लिए, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा कि जो मैं पैसे भेज रहा हूँ, राइट, इस केस में मैं क्योंकि पैसे भेज रहा हूँ तो मेरे को टीसीएस भरना पड़ेगा, ठीक है, और वो टीसीएस किसको जाएगा, वो हमारी इंडियन गवर्नमेंट को जाएगा, ठीक है। तो अभी ये जो यूनियन बजट 23 24 था, 24 में प्रपोज किया गया 5% TCS for foreign remittances exceeding 7 lakh towards education या मेडिकल ट्रीटमेंट, राइट। और इसके अलावा भी थोड़ा सा जो रेट है ये 0.5% टीसीएस रहता है अगर वो एक्सीड कर जाता है 7 लाख से ऊपर, लेकिन अगर वो पैसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के द्वारा भेजा गया है, लेट्स से अगर मैं कोई इंडिविजुअल हूँ, राइट, फॉर एग्जांपल मेरे पेरेंट्स हैं वो मुझे बाहर भेज पढ़ने के लिए भेज रहे हैं, ठीक है, तो अगर वो टैक्स कलेक्शन सोर्स देंगे उस फंड के ऊपर जो वो मुझे बाहर की बाहर पढ़ने के लिए भेज रहे हैं उस पर पाँच परसेंट देना पड़ेगा। बट लेट्स से कोई बैंक भेज रहा है वो पैसा मुझे, तो उसे zero point five percent T C S देना पड़ेगा अगर वो अमाउंट सेवन लाख से एक्सीड हो जाता है। That was according to the यूनियन बजट 23-24, राइट। इसके अलावा अगर आप ओवरसीज टूर प्रोग्राम वगैरह लेते हो तो वहाँ पे ये जो टीसीएस है ये बढ़ के हो जाएगा फाइव टू ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो एक बहुत सिग्निफिकेंट राइज हो जाता है। तो ये था थोड़ा सा अपडेट। अगेन ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, अपने को सीए वगैरह के एग्जाम नहीं देना। यूपीएससी में I don't think इतना डिटेल में आपसे पूछेगा, बट आपको इतना जानकारी होना चाहिए टीसीएस क्या है और LRS स्कीम क्या है, ठीक है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं ज़रूरत क्या पड़ी LRS की। तो ये जो स्कीम थी this was introduced in 2004। Aim ये था कि हम लिबरलाइज करें फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन को और फैसिलिटेट करें smooth transfer of funds from Indian resident, ठीक है। अब हम लोगों ने ये चीज़ तो इंश्योर कर रहे हैं कि इंडिया में पैसा आए, उसके लिए तो हम लोगों ने बहुत सारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और ये और वो बहुत सारी स्कीम्स लगा दी है, लेकिन इंडियन रेजिडेंट्स अब ग्लोबलाइज वर्ल्ड है तो उनको भी पैसा बाहर भेजना पड़ेगा किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे, right. So as to facilitate that very thing LRS scheme लाया गया था ताकि इंडियन रेजिडेंट भी आराम से बाहर पैसा भेज सकें। अब वो उनका खुद का वो पैरोगेटिव होगा कि वो किस के पर्पज़ के लिए कर सकते हैं। ज़्यादातर हम देखें तो आजकल जो स्टूडेंट्स हैं वो बाहर पढ़ने जा रहे हैं, तो ऐसे में उनके पेरेंट्स उनको भेजते हैं पैसे इंडिया से, ठीक है। तो याद रखना इसके अंदर जो रेजिडेंट इंडिविजुअल्स है they can freely remit up to two lakh fifty thousand US dollar per financial year. तो याद रखना पर फाइनेंशियल ईयर में टू लाख फिफ्टी थाउजेंड जो यूएस डॉलर्स है वो भेज सकते हैं। उसमें कैपिटल करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन दोनों का कॉम्बिनेशन में ये हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर इसके बियॉन्ड आप करने की कोशिश करोगे तो आपको आरबीआई से प्रायर परमिशन लेना पड़ेगा। साथ ही ये जो नियम है केवल लागू होंगे इंडिविजुअल्स के ऊपर या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के ऊपर, but this would not apply to corporates, partnership firms, HUFs and trust, ठीक है। और तीसरा चीज़ इसमें यह है कि कोई भी अगर जो रेमिटेंस किया जाता है that can be only made in any freely convertible currency, ठीक है। जैसे अगर आपने रुपी को डॉलर में कन्वर्ट करना है तो ईजिली कन्वर्ट हो सकता है, लेकिन ऐसे कोई बहुत ही ऑब्सक्योर करेंसी है या कंट्री, वो वाली कंट्री जो अपनी करेंसी को फ्रीली कन्वर्टेबल नहीं बना रखा है, तो उसमें आप रेमिटेंस नहीं कर पाओगे। आपको उस स्टेप में क्या करना पड़ सकता है, आप उसको डॉलर में कन्वर्ट कर दो और डॉलर से फिर शायद वो कंट्री अगर उस करेंसी को कन्वर्ट करा दी तो ही आप रेमिटेंस डायरेक्टली भेज सकते हो, अदरवाइज नहीं भेज पाओगे, ठीक है। अब कुछ एक्टिविटीज़ परमिटेड है, क्या क्या इस LRS स्कीम के थ्रू आप पैसे भेज सकते हो, नहीं भेज सकते, राइट। जैसे हम लोगों ने देख लिया corporate, partnership firms, Hindu undivided family trust वगैरह, इनके थ्रू आप पैसे को नहीं भेज सकते हो अंडर LRS, राइट। इसके अलावा लेट्स से आपको कोई ट्रेडिंग करनी है फॉरेक्स के अंदर अब्रॉड, फॉरेक्स मतलब फॉरेन एक्सचेंज में आपको ट्रेडिंग करनी है अब्रॉड, वो भी LRS के अंडर नहीं का मतलब नहीं आएगा बिकॉज ये एक कमर्शियल एक्टिविटी हो गया। इसके बाद capital account remittances to countries identified by FATF, financial action task force as non cooperative countries, यानी ऐसी कंट्रीज जो कि इन्वॉल्व है टेरर फंडिंग में, मनी लॉन्ड्रिंग में, तो ऐसी कंट्री के अंदर कैपिटल अकाउंट रेमिटेंस जो है नहीं ले सकते हो आप, ठीक है। इसके अलावा कोई करेंसी या और कोई ऐसा जो रिस्ट्रिक्टेड एक्टिविटी है अंडर द फेमा एक्ट, उसके अंदर भी जो LRS है या LRS का पैसा नहीं भेजा जा सकता है, ठीक है। अब क्या क्या इसमें अलाउड है Remittances LRS के अंदर, तो आपको पता होना चाहिए गिफ्ट डोनेशन अलाउड है, going abroad for employment, immigration, maintenance of close relatives who are living abroad, studies, ठीक है, आपका कोई पार्टनर या फिर आपका कोई लेट्स से बच्चा वगैरह है जो है वो बाहर पढ़ रहा है तो उसके लिए आप Remittances भेज सकते हो, ठीक है। So these are the activities that are permitted and not not permitted under the LRS, ठीक है। इतने पार्ट में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो पूछिए, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, next topic, credit rating agencies. तो अभी मूडीज़ ने इंडिया की जो Credit Rating है उसको कर दिया है बी डबल ए थ्री, ठीक है, ये रेटिंग दी है। अब ये टर्म याद करना ज़रूरी नहीं है कि क्या रेटिंग है मूडीज़ के पर्सपेक्टिव से, बस इतना याद रख लेना। अभी आपको पता है इंडियन Economy बाकी Economy से काफ़ी बेटर परफॉर्म करी है। For that reason most of the rating agencies ने इंडिया की जो इन्वेस्टमेंट ग्रेड है उसे, या इन, इंडिया के जो रेटिंग है उसे इन्वेस्टमेंट ग्रेड का कर रखा है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट ग्रेड मतलब कि आप यहाँ पे अगर पैसा लगाओगे तो आपका पैसा डूबेगा नहीं, यानी कंट्री डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा और आपका जो भी पैसा आपने लगाया है उस पर आपको एक डिसेंट रिटर्न मिलेगा। तो आपको पता है इन्वेस्टमेंट ग्रेड के अंदर लो रिस्क होता है और प्रॉफिट भी लो ही होता है ना। ये तो बेसिकली इकोनॉमिक्स का एक प्रिंसिपल ही है, जहाँ पे हाई रिस्क होगा वहाँ पे हाई प्रॉफिट भी होता है, लेकिन वहाँ पे आपके पैसे डूबने के भी चांसेस ज़्यादा होते हैं। इन्वेस्टमेंट ग्रेड में रिस्क रिस्क कम है और प्रॉफिट आपको मिलेगा ही, ठीक है। तो जो ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं जिन्हें ज़्यादा रिस्क नहीं लेना, उनके लिए इन्वेस्टमेंट ग्रेड इज़ गुड. और जनरली इन्वेस्टमेंट ग्रेड मतलब बी रेटिंग से ऊपर, ठीक है, जो बी रेटेड जो बॉन्ड्स हो गए या Credit Rating हो गया उससे बेटर जो होती है, यानी ए या ए ट्रिपल ए, राइट, ये सारी जो है इन्वेस्टमेंट ग्रेड में आती है। और सी या डी जो है ये आती है जंक ग्रेड में, मतलब यहाँ पे आप पैसा डालोगे तो उसके डूबने के चांसेस काफ़ी हाई है, मतलब बहुत ज़्यादा हाई रिस्क रहता है जंक कैटेगरी में, ठीक है। बट स्टिल इंडिया का जो साइज़ है और जिस रेट से इंडिया ग्रो कर रहा है, जो इन्वेस्टमेंट ग्रेड के अंदर भी जो रेटिंग इंडियन बॉन्ड्स को मिलती है या इंडिया को मिली हुई है वो थोड़ी सी कम है, और यहीं पे पार्शियलिटी दिखती है in global credit rating agencies की, ठीक है। तो याद रखना अभी इंडिया का जो है इन्वेस्टमेंट ग्रेड चल रहा है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो डिफरेंट रेटिंग के सिंबल है, triple A, double A, A, triple B, right. So ये सारी जो है these are safe investment grade है। यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे धीरे धीरे जो है रिस्क बढ़ता चला जा रहा है, डब, डबल बी, फिर बी, फिर सी और फिर डी। डी में बहुत हाई चांस है कि आपका पैसा डिफॉल्ट कर जाएगा, ठीक है। तो ये थे इन्वेस्टमेंट रेटिंग के डिफरेंट डिफरेंट सिंबल्स। अब बात करते हैं Credit Rating Agencies की। तो ये बेसिकली सॉवरेन रेटिंग है जो असेस करती है credit worthiness of country and are key parameter for investors to basically invest their money, है ना। सॉवरेन Credit Rating जो मिलती है, मतलब एक सॉवरेन मतलब एक कंट्री को जो Credit Rating मिलती है उसके थ्रू बाकी इन्वेस्टर्स को आइडिया लगेगा कि इस कंट्री में पैसा डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, ठीक है। तो याद रखना <clears throat> अभी ये जो Credit Rating Agency है ये कवर करिए 66 trillion US dollars in sovereign debt, right. तो एक बहुत बड़ा ग्लोबल कैपिटल जो है उसको मैनेज करने का काम ये Credit Rating Agencies करती हैं। अभी करंटली इंडिया की जैसे मैंने बताया रेटिंग जो है इन्वेस्टमेंट ग्रेड है, और ये जो तीन बिग फर्म्स हैं Credit Rating Agencies के टर्म्स में, तो आपको बताना चाहिए कौन कौन है, स्टैंडर्ड एंड पुअर, मूडीज और फिच। तो ये तीन अलग अलग Credit Rating Agency है और वर्ल्ड की सबसे तीन बिगेस्ट Credit Rating Agencies है, ठीक है। अब क्या क्राइटेरिया रखते हैं ये आपके बेसिकली कंट्री को क्या Credit Rating मिलेगी, उसका क्राइटेरिया रहता है एक तो पॉलिटिकल रिस्क, ठीक है, कैसी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, टैक्सेशन कैसा है, करेंसी वैल्यू कैसी है, लेबर लॉज कैसे हैं, राइट। या अनदर इज सॉवरेन रिस्क, मतलब जहाँ पे जो सेंट्रल बैंक है वो कैसे फॉरेन एक्सचेंज को रेगुलेट कर रहा है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं इसको असेस करके जो Credit Rating Agencies हैं ये हर कंट्री को एक बेसिकली टैग देती हैं कि, कि क्रेडिट वर्दीनेस बताने का एक टैग देती हैं, ठीक है। वो ये सिंबल्स के फॉर्म में होगा, ट्रिपल ए, डबल ए, ए वगैरह वगैरह, राइट। तो this was all about the Credit Rating Agencies. अगर हम इंडिया के अंदर बात करें Credit Rating Agencies की, तो सेबी जो है बेसिकली रेगुलेट करता है all credit rating firms under SEBI credit rating agencies regulation 1999, ठीक है। तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको कंफ्यूज कर सकता है, आपको लिख देगा कि आरबीआई रेगुलेट करता है ऑल क्रेडिट फर्म्स को, तो आपको पता होना चाहिए नहीं आरबीआई नहीं है, यहाँ पे सेबी जो है Credit Rating फर्म्स को रेगुलेट करता है, ठीक है। तो हाँ, इंडिया के अंदर सेवन Credit Rating Agencies है जिसका नाम पता होना चाहिए, CRISIL, CARE, ICRA, Acuité rating, Brickwork rating, India rating and research private limited and information valuation and rating private limited, ठीक है। तो ये सेवन Credit Rating Agencies है इंडिया के अंदर, लेकिन अगर इनको कंपेयर करोगे द बिग थ्री से तो काफ़ी स्मॉल साइज़ है, मतलब काफ़ी छोटा साइज रह गया, ठीक है। इंडिया को अपनी जो Credit Rating Agencies है उनका साइज़ थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा, तब जाके हम ये ग्लोबल जायंट्स के साथ कम्पीट कर पाएंगे। जब तक कि आपका इमेज थोड़ा सा और बड़ा नहीं होगा तब तक आपकी जो स्टोरी है वो कोई सुनेगा नहीं। अब क्रिसिल अपनी निकालता होगा इंडिया की अच्छी रेटिंग, लेकिन मेजॉरिटी जो वर्ल्ड है वो इन तीन जो टॉप कंपनीज हम लोगों ने देखी थी, स्टैंडर्ड एंड पुअर, मूडीज और फिच, इन्हीं की रेटिंग ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ठीक है। तो इंडिया को अपनी जो Credit Rating Agencies है इनका थोड़ा जो साइज़ है वो बड़ा करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये था about the Credit Rating Agencies. अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखो इंक्रीज इन IMF Quota. तो अभी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने का जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उन्होंने अप्रूव किया है a proposal to increase the IMF quota.
राइट। तो IMF Quota के अंदर अब 50% इंक्रीज करने की बात कर रहे हैं, जितने भी मेंबर्स हैं उनके पोर्शन में जो उनका करंट कोटा है उसमें से 50% इंक्रीमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो राइज क्यों करा है, बहुत लंबे समय से डिमांड चल रही थी। IMF के अंदर एक कोटा सिस्टम चलता है, तो पहला कोटा सिस्टम देख लेते हैं। तो quotas are the building block of IMF financial and governance structure. और ये कोटाज डिनोमिनेटेड किसमें होता है? ये डिनोमिनेटेड होता है स्पेशल ड्राइंग राइट्स में, ठीक है। तो कोई स्पेशल ड्राइंग राइट्स के बारे में बता सकते हैं? एसडीआर क्या होता है? Anyone, what is SDR?
It's a special currency of uh, IMF. It is not actually an international currency, but uh, it has been uh, made using the combination of all the five currencies of the world and pegged with the gold.
हाँ, मतलब not packed with the gold नहीं है एग्जैक्टली, बट हाँ ये चीज़ बोला, it's a basically basket of currencies, ठीक है। एक एसेट है, not exactly a currency, it's a asset जो कि एक बास्केट ऑफ करेंसी है। जैसे आपने बोला कि इसमें पांच जो वर्ल्ड की टॉप करेंसीज है वो आती है, ठीक है? तो वो भी अपने को पता होना चाहिए। बास्केट ऑफ करेंसीज में कौन कौन सी करेंसी आती है इसमें? वी हैव डॉलर हो गया इसमें सबसे पहले, राइट। फिर उसके बाद अपने पास यूरो, फिर पाउंड स्टर्लिंग, के बाद अपने पास है इसमें जापानीज येन, और फिर चाइनीज़ रेनमिनबी या युआन, ठीक है। तो ये पांच करेंसीज जो है उसका कॉम्बिनेशन है ये एसडीआर, ये पता होना चाहिए, ठीक है। राइट, सो ये तो हो गया एसडीआर के फॉर्म में ये कोटाज डिनोमिनेटेड होते हैं, तो इन करेंसीज के हिसाब से आपको कुछ एसडीआर जो है वो मिलेंगे, राइट, जो कि IMF का यूनिट ऑफ अकाउंट है। अब इस कोटा सिस्टम से होता क्या है? कोटा सिस्टम से बेसिकली डिटरमाइन होता है कि आपके कंट्री का कितना रिसोर्स कंट्रीब्यूशन होगा। जितना आपका कोटा होगा उतना आपको IMF को कुछ पैसा देना पड़ेगा, राइट। और वोटिंग पावर भी उसी से आपकी डिसाइड होगी, ठीक है। जितना आपका कोटा होगा, जितना आप पैसा दोगे, उसके हिसाब से आपकी वोटिंग पावर भी होगी। क्लियर? मतलब यहाँ पे सब कंट्रीज ऑल्दो पार्टिसिपेट करते हैं, उन सबको एक बेसिक वोट सभी को मिलता है, बराबर बेसिक वोट मिलता है, लेकिन उसके ऊपर जो कंट्रीज का जो कोटा है उसके हिसाब से जो कंट्रीब्यूशन करते हैं वो IMF के फंड में, उसके हिसाब से उन्हें वन वोट पर वन लाख एसडीआर मिलता है, ठीक है। वन वोट पर हंड्रेड थाउजेंड एसडीआर या वन लाख एसडीआर के हिसाब से एक वोट एक्स्ट्रा मिलेगा, ठीक है। तो जितना आपका कोटा होगा उतना ज़्यादा ही आपको एक्स्ट्रा वोट और मिलेंगे अबव द बेसिक वोट्स जो सभी को मिलते हैं, ठीक है। अब इसी जो आपने पैसा IMF को डाला है उसके बदले में आपको लोन भी मिल सकता है। तो अगर आपको लेट्स से IMF में जो आपका पैसा पड़ा हुआ है उसके बदले में आपको पैसा उठाना है, ठीक है, तो इसे रिवर्स ट्रांच बोलते हैं।
Reverse tranche. Next, uh, इसके अलावा जनरल एलोकेशन रहता है एसडीआर का, कितने आपको एसडीआर एलोकेट होंगे वो भी आपके कोटा सिस्टम पे डिसाइड, uh, डिफाइंड होगा, ठीक है। India currently has a quota of two point seven पर, two point seven five percent with voting rights of two point six three percent, ठीक है। ये पता होना चाहिए इंडिया का जो कोटा है इसमें काफ़ी कम है, राइट। अब आगे बात कर लेते हैं थोड़ा सा क्यों ज़रूरत पड़ी आ, इस कोटा सिस्टम को इंक्रीज़ करने की। तो पहला, इससे global safeguard global financial stability by enhancing IMF permanent resources. अब सभी कंट्रीज़ का जब कोटा बढ़ेगा तो उन कंट्रीज़ का कोटा बढ़ने से क्या होगा, वो कंट्रीज़ का जो कंट्रीब्यूशन है IMF के अंदर, उनकी जो फंडिंग है IMF के अकाउंट में वो बढ़ेगी, ठीक है। तो इससे ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को हेल्प करने में आ, एक इंपॉर्टेंट स्टेप रहेगा ये, ठीक है। Next, reducing reliances on borrowed resources. तो जो फंड है अभी currently relies on bilateral borrowing arrangement and pledges to a crisis lending fund called new arrangement to borrow for nearly sixty percent of lending resources, ठीक है। तो जो रिलायंस है बोरोड रिसोर्सेज के ऊपर वो कम होगा बिकॉज अब वो पैसा जो है IMF से भी उठा पाएंगे, राइट, क्योंकि कोटा अगर ज़्यादा हो गया तो ऑब्वियस सी बात है उनके पास भी पैसा उठाने की और एवेन्यूज़ बढ़ गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब बात करते हैं ये IMF का कोटा फॉर्मूला बनाया कैसे गया था। तो इसमें पैरामीटर्स हैं जिनका वेटेज आपको पता होना चाहिए। क्या ये पैरामीटर्स क्या है? पहला है इकोनॉमिक वेरिएबिलिटी, दूसरा है इंटरनेशनल रिजर्व्स, थर्ड है जीडीपी और फिर ओपननेस टू ग्लोबल Economy. इसमें सबसे मेजर जो कंट्रीब्यूशन है वो जीडीपी का है। जिस कंट्री की सबसे ज़्यादा जीडीपी होगी उसको सबसे ज़्यादा IMF के कोटा के अंदर शेयर मिलेगा, ठीक है। तो अपने को पता है सबसे बड़ी Economy जो है वो यूएस है, तो सबसे बड़ा जो शेयर है इस IMF के कोटा के अंदर वो सबसे बड़ा शेयर भी किसका होगा, यूएस का होगा, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद है openness to the global economy, right. आप कितना ओपन हो, कितना आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट फ्रीली कर रहे हो, फाइनेंशियल मार्केट आपका कितना ओपन है। तो आप, आपको पता है इंडिया तो अभी 1992 के बाद एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद हम लोगों ने ओपन करना शुरू किया है और अभी भी हम पूरी तरीके से ओपन नहीं है। बहुत सारे सेक्टर्स में हम लोगों ने एफडीआई रोक रखा है। हमारा जो कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी है वो हंड्रेड परसेंट नहीं है, वो केवल पार्शियल अभी, राइट। इन दैट सेंस हम यहाँ पे थोड़ा लैक करते हैं। नेक्स्ट है इकोनॉमिक वेरिएबिलिटी, सॉरी ये थर्ड हो गया इकोनॉमिक वेरिएबिलिटी, एंड फोर्थ है आपके पास कितना इंटरनेशनल रिजर्व है, राइट। तो अभी आपको पता है ड्यूरिंग द कोविड नाइन्टीन हमारा ऑल टाइम हाई चला गया था इंटरनेशनल रिजर्व, हम लोगों ने सिक्स हंड्रेड जो बिलियन डॉलर्स है उसका जो मार्क था वो क्रॉस कर लिया था, ठीक है। अब जो है वापस नीचे आ रहा है हमारा इंटरनेशनल रिजर्व बिकॉज ये थोड़ा सा इंपोर्ट हमारा बढ़ गया और एक्सपोर्ट उतना हो नहीं रहा है, राइट। तो ये चारों पैरामीटर्स आपको पता होने चाहिए, GDP, openness to global economy, economic variability और इंटरनेशनल रिजर्व्स, ठीक है। ये होता है, इसके थ्रू आपको IMF Quota मिलता है और उस कोटे के अकॉर्डिंग आपको कुछ वोटिंग राइट्स मिलते हैं और कुछ आपको एसडीआर्स मिलते हैं, ठीक है।
अब आगे बात करते हैं IMF का बेसिक रोल क्या था। तो this was founded at the Bretton Woods conference in 1994, ठीक है। तो IMF और वर्ल्ड बैंक जो है दोनों साथ में ही बने थे ब्रेटन वुड्स, और इसीलिए इन दोनों चीज़ों को IMF और वर्ल्ड बैंक को कलेक्टिवली बोलते हैं ब्रेटन वुड्स ट्विन, ठीक है, ब्रेटन वुड्स ट्विन, राइट। ये दोनों इस ब्रेटन वुड एग्रीमेंट से ही बने थे। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है IMF का, तो आपको बताना चाहिए वॉशिंगटन डीसी के अंदर है। मेन रोल की बात करें किस लिए बनाया गया था, तो एक तो मॉनेटरी जो कॉपरेशन है वर्ल्ड लेवल के ऊपर वो एनहेंस करें, ट्रेड और इकोनॉमिक ग्रोथ को इंक्रीज करें, ठीक है। कोई कंट्री अगर बीओपी क्राइसिस में फंस जाता है तो उसको IMF पैसा देता है, ठीक है। आपको पता है इंडिया के अंदर 1991 में बीओपी क्राइसिस आ गया था, हम लोगों ने IMF से पैसा लिया था। अब IMF जब पैसा देता है तो वो कंडीशंस के साथ पैसा देता है, ठीक है। तो आपको पता है उस कंडीशंस को क्या बोलते हैं, नहीं idea?
SAP, Structural Adjustment Program.
Very good, structural adjustment programme, right. ये बहुत सारी कंडीशंस डाल देते हैं कंट्री के ऊपर कि अगर आपको लोन चाहिए तो आपको अपनी कंट्री में ये ये चेंजेस करने पड़ेंगे, जिसका ही रिजल्ट था कि इंडिया में एलपीजी रिफॉर्म्स आए, है ना, liberalisation, privatisation and globalisation reforms आए इंडिया में, क्योंकि इंडिया को जब लोन लेना था बीओपी को ओवरकम करने के लिए, तो हमें जो IMF है उसके थ्रू जो पैसा मिला उसके साथ conditions I which are known as structural adjustment programme, जो अभी रिसेंटली पाकिस्तान को गो थ्रू करना पड़ रहा है, ठीक है। ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए, एडिशनल डिटेल्स है। तो इतने पार्ट में कोई डाउट, कोई क्वेश्चन किसी को? ठीक है, फिर आगे चलते हैं। अब देखो नेक्स्ट चैप्टर हमारा चालू हो रहा है विच इज़ Agriculture. तो पहला इसमें है इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो Fertilisers Sector के ऊपर रहेगा। तो let's talk about the fertiliser sector in India, right. So आपको पता है इंडिया के अंदर हम लोग uh, तीन मेजर फर्टिलाइज़र कैटेगरी है, एन पी, हाँ बोले,
हाँ। सर सर इसमें प्रीवियस क्वेश्चन में मुझे एक डाउट था कि सर जैसे किसी का कोटा बढ़ रहा है तो किसी का कम भी होगा।
हम्म,
तो उसमें थोड़ा मुझे डाउट है कि मतलब जैसे अगर इंडिया का बढ़ेगा तो किस का कम होगा मतलब।
वो देखो ये फॉर्मूला के हिसाब से आइडेंटिफाई होगा। इस फॉर्मूला के हिसाब से जो कोटा सिस्टम है उसको ये लोग जो है बेसिकली रिकैलिब्रेट करेंगे कंट्रीज, या IMF जो है उस कोटा सिस्टम को रिकैलिब्रेट करेगा, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पे ना 16% से ऊपर का जो शेयर है वो यूएस लेके बैठा हुआ है, ठीक है, ऐसा कुछ सिक्सटीन पॉइंट थर्टीन एग्जैक्टली मुझे नहीं याद है, बट सिक्सटीन परसेंट यहाँ पे मेजोरिटी कोटा जो है IMF के अंदर, अ, यूएस का है। तो कहने का मतलब यूएस की ही चलती है, क्योंकि जिसके पास ज़्यादा वोटिंग पावर होगी उसके डिसीजन माने जाएंगे। तो ये डिमांड बाकी कंट्री से चल रहा था कि हमारा जो वोटिंग शेयर है इसमें थोड़ा बढ़ाओ, specially country like China, India या ब्रिक्स जो कंट्री थी उनकी बहुत डिमांड थी कि हमारा कोटा इसमें थोड़ा बढ़ना चाहिए। तो वो बढ़ेगा तो डेफिनेटली, जैसे, अ, इससे पहले भी एक बार ये चीज़ चेंज हुआ था कोटा सिस्टम, तो यूएस ने अपना जो शेयर है वो कम किया था, ठीक है। तो ये अगेन इस फार्मूला से और उनकी जो टेक्निकल, अ, फार्मूलाज और डिटेल में रहेंगे उसके थ्रू उसको रिकैलिब्रेट करेंगे, ठीक है।
हाँ, ओके ओके सर।
ठीक है, अब आगे नेक्स्ट चैप्टर देखो Agriculture. तो इसमें Fertilisers Sector in India है। तो इसके अंदर पहले तो आपको पता होना चाहिए इंडिया में मेजर अगर फर्टिलाइजर्स की बात करें तो हमारे पास एनपीके है, which is nitrogen, phosphorus and potash, ठीक है, पोटेशियम। तो ये तीन मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि किसी भी प्लांट या क्रॉप की ग्रोथ के लिए एसेंशियल होते हैं। तो इसका आइडियल रेशियो क्या होना चाहिए सॉइल के अंदर, किसी को पता है? What is the ideal ratio for these fertilizer?
Four is to one.
Hmm, very very good, four is to two is to one होना चाहिए।
Four to one.
This is the ideal ratio. लेकिन आपको पता है इंडिया के अंदर ये आइडियल रेशियो नहीं है, बिकॉज एक तो फार्मर में थोड़ी सी लिटरेसी की कमी है और दूसरा इनका एक्सेस भी, अ, उतना, अ, हम बोल सकते हैं बैलेंस नहीं है। आपको ज़्यादा जो है कंसंट्रेशन या ज़्यादा यूटिलाइजेशन जो है वो यूरिया का होते हुए दिखेगा। तो ये जो, अ, फॉर्मूला है ये काफ़ी, या ये जो कॉन्फ़िगरेशन है काफ़ी स्क्यूड है in the favour of nitrogen, ठीक है। तो आपको ऐसा मिलेगा कुछ हंड्रेड, let's say twenty one और, अ, लेट्स से वन, ऐसा करके कुछ आपको ये रेशियो मिल रहा है इंडिया के अंदर, ठीक है, which, which leads to acidification of soil, ठीक है। उसकी इरिगेशन क्वालिटी डिक्रीज हो जाती है बिकॉज आपने एक, अ, अननेचुरल कॉन्फ़िगरेशन बना लिया है इन मैक्रो न्यूट्रिएंट्स का, ठीक है। तो वो थोड़ा सा प्रॉब्लम है और जिसको टैकल करने की कंट्री के अंदर ज़रूरत है, ठीक है। तो अब बात करते हैं गव-, अ, गवर्नमेंट ने क्या-क्या प्रोग्राम्स लिए हैं इसको टैकल करने के लिए या Fertilisers Sector को लेके, ठीक है। सो अभी cabinet committee on economic affairs ने एक यूनिक पैकेज अनाउंस किया है of an outlay of 3.7 lakh crore. Again काम का नहीं है नंबर, आपको बस पता होना चाहिए कौन कौन सी स्कीम है और क्या उसका स्कीम का एम है, ठीक है। तो let's talk about the first scheme which is PM Pranam. तो पीएम प्रणाम है programme for restoration, awareness generation and nourishment and amelioration of mother earth, ठीक है। तो फुल फॉर्म थोड़ा सा लंबा है बट, uh, शॉर्ट में पीएम प्रणाम है। This was announce in the budget 23-24। Main aim ये है कि हम इंसेंटिवाइज करें स्टेट्स को, यूटीज को to promote alternate fertilizers and balance use of chemical fertilizers, ठीक है। तो ऑल्टरनेट फर्टिलाइजर मतलब कोई ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर पे उनको जाने के लिए नज करो, ठीक है, उन्हें इंसेंटिवाइज करो कि वो और भी जो डिफरेंट ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स हो गए, नेचर बेस्ड फर्टिलाइजर हो गए, उनका इस्तेमाल करें, या फिर अगर वो केमिकल फर्टिलाइजर का ही इस्तेमाल करें तो बैलेंस तरीके से उसको यूटिलाइज करें। नेक्स्ट है market development assistance for promoting organic fertiliser from Gobardhan, ठीक है। तो MDA market development assistance जो है वो दिया जा रहा है for promoting organic fertiliser through Gobardhan. तो गोवर्धन आपको पता ही है, this was a scheme, Gobardhan एक अलग स्कीम है। This was announce in 2018 under the Swachh Bharat Gramin mission, ठीक है, ताकि इसको, इससे इस स्कीम के थ्रू हम विलेज को एक तो साफ करें और दूसरा जो विलेज का वेस्ट है, जनरली विलेज का वेस्ट क्या होता है, या तो कैटल का वेस्ट होता है या फिर उनके जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, सपोज उन्होंने खेती करी, खेती से जो बाय प्रोडक्ट कचरा बच गया वो भी अगेन ऑर्गेनिक मैटर है, तो उन सबको डालो एक चेम्बर के अंदर, उस चेम्बर को आप क्लोज कर दो, ठीक है, उस चेम्बर को आप क्लोज कर दो और वहाँ पे आप एनारोबिक रेस्पिरेशन करवाओ। एनारोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है, anybody? Anaerobic respiration,
Absence of oxygen.
correct. Anaerobic respiration मतलब एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में आप जो है बेसिकली उन उस फूड प्रोडक्ट का ब्रेक डाउन करो, ठीक है। तो यहाँ से क्या होता है, आपको एनर्जी मिलती है और जो एनर्जी आपको एनारोबिक रेस्पिरेशन से मिलती है that is higher as compare to the aerobic respiration, ठीक है। जो आपको बाय प्रोडक्ट मिलते हैं एनारोबिक रेस्पिरेशन के through, they can be used as fuel for further combustion, ठीक है। तो जनरली अल्कोहल और गैसेस वगैरह आपको मिल सकती हैं जो कि कंबस्टेबल हो। तो इससे क्या होगा, इससे एक तो आपको मिलेगा क्या, गोवर्धन से के बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। एक तो आपको मिलेगी एनर्जी, ठीक है, डायरेक्ट आपको फ्यूल मिल गया एनर्जी की फॉर्म में। दूसरा इससे क्या है, इससे क्लीन हो रहा है एनवायरनमेंट, है ना, सारा जो कचरा था अब आपने डाल दिया इस चेम्बर के अंदर, गोबर गैस प्लांट के अंदर, उससे आपको मिल गया क्लीन क्लीन एनवायरनमेंट। इसके साथ साथ इसमें एक और चीज़ मिलती है विच इज़ फर्टिलाइजर्स, ठीक है। जो आपने गोबर डाल के पटक दिया इसके अंदर या ऑर्गेनिक वेस्ट डाल के पटक दिया इसके अंदर, कुछ समय के बाद क्या होगा, जो गैसेज होंगी, जो फ्यूल होंगे वो तो अलग सेपरेट हो जाएंगे, लेकिन बाद में जो बाई प्रोडक्ट बच गया that is rich in fertilisers, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होंगे जैसे नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम, जिसको आप डायरेक्टली फार्म फील्ड्स के अंदर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो समझ में आया लिंक क्या है कि गोबर धन से हम लोग ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर भी बना सकते हैं। तो वो बनेगा कैसे, जो इसमें एंड में स्लरी बच जाएगा, नीचे एक दलदली सा एक मैटर बच जाएगा, उसको आप डायरेक्टली फार्म्स के अंदर अप्लाई कर सकते हो और ये काम करेगा एक फर्टिलाइजर के तौर पे। तो इसके लिए मार्केट डेवलपमेंट असिस्टेंस भी दिया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, introduction of sulphur coated urea. तो आपको पता है हम लोगों ने मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की बात कर ली, पौधों को मैक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या चाहिए, तो वो है NPK are the macro nutrients जो पौधों को अपनी ग्रोथ के लिए चाहिए। इसके अलावा भी पौधों को पौधों को माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी चाहिए होते हैं, ठीक है।
माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स आ जाते हैं, जैसे हो गया सल्फर हो गया, मैग्नीशियम हो गया, आयरन हो गया, राइट। ये सब चीज़ें भी प्लांट्स को चाहिए होती हैं। तो इसके लिए हम लोगों ने क्या किया है, अब हम लोगों ने सल्फर कोटेड यूरिया देने लगे हैं। इसका कॉमन नेम क्या है, ठीक है, इसका कॉमन नेम है यूरिया गोल्ड, ठीक है। तो जो लेमैन होते हैं उनको नहीं समझ में आएगा कि सल्फर कोटेड यूरिया क्या है, बस उनको एक छोटा सा आप एक कैची फ्रेज दे दो ताकि उन्हें पता रहे कि हम उन्हें एग्जैक्टली जाके क्या मांगना है। तो आप बोलते हो तो यूरिया गोल्ड जो है उसमें आपको सल्फर कोटेड यूरिया मिलेगा, which is much better than the currently available neem coated urea, ठीक है। आपको पता ही होगा हम लोगों ने नीम कोटेड यूरिया क्यों इस्तेमाल करना शुरू किया, एनी आइडिया क्यों नीम कोटेड यूरिया शुरू किया हम लोगों ने यूज़ करना?
Gradual release of urea into, into the soil.
हाँ वो भी एक पॉइंट है, और, और क्या पॉइंट है?
एडल्ट्रेशन के वजह से ये urea I think is being
हाँ
हाँ, जल्दी dissolve हो जाता था ये यूरिया।
used in agriculture.
करेक्ट करेक्ट। मतलब एक तो क्या था ना, इसकी क्या हो रही थी, स्मगलिंग हो रही थी, ठीक है। यूरिया को आप यूरिया से बहुत सारे और भी प्रोडक्ट्स बना सकते हो आप। तो क्या होता था, इंडिया से सस्ते दामों पर यूरिया खरीद लेते थे और फिर जैसे उससे नेपाल हो गया या फिर बांग्लादेश हो गया, यहाँ ले, ले जाके बेच दिया, या इंडस्ट्रीज़ को बेच दिया, या इंडस्ट्रीज़ उससे कोई भी अपना जो भी प्रोडक्ट उन्हें बनाना होता था बना लेते था। और आपने सुना होगा दूध वगैरह के एडल्ट्रेशन में भी यूरिया का इस्तेमाल करते हैं कुछ लोग, ठीक है। तो ये सब एडल्ट्रेशन रोकने के लिए और इसका स्मगलिंग रोकने के लिए यूरिया को नीम कोट कर दिया गया, ठीक है। अब जिस भी पर्पस के लिए अपार्ट फ्रॉम Agriculture अगर आप यूरिया को यूज़ करोगे तो उसमें वो नीम का फ्लेवर भी चला जाएगा, ठीक है, और उससे आप जो भी प्रोडक्ट बना रहे थे वो नहीं बन पाएगा अब, ठीक है। तो ये तो एक रीज़न हो गया कि इसके स्मगलिंग और एडल्ट्रेशन रोकने के लिए। और दूसरा जैसे किसी ने बोला कि इससे जो यूरिया का रिलीज है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा, ठीक है, तो प्लांट्स को धीरे धीरे मिलेगा, which is optimum for plant growth. अगर बहुत ज़्यादा एक साथ फास्ट में मिल गया तो प्लांट उतना ऑब्जॉर्ब कर नहीं पाएगा और वो directly leach away, leach out कर जाएगा, लीच आउट कर जाएगा या वॉश अवे कर जाएगा पानी के साथ, ठीक है। जिससे क्या हो सकता है, उससे यूट्रोफिकेशन हो सकता है। अगेन एनवायरनमेंट और इकोलॉजी में हम पढ़ेंगे उसके बारे में, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए यूरिया गोल्ड क्या है, this is sulphur coated urea. और क्यों क्या सल्फर कोट, because sulphur की डेफिशिएंसी बहुत सारी सॉइल्स में देखने को मिलती है और इससे जो फार्मर का जो इनपुट कॉस्ट है वो कम हो जाएगा, ठीक है। अभी जो नीम कोटेड यूरिया ला रहा था उसमें ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा था फार्मर को, बस इतना ही था कि यूरिया का थोड़ा स्लो रिलीज हो रहा था। लेकिन जब हमने उसे सल्फर कोटेड यूरिया दे दिया तो अब उसको अलग से सल्फर सप्लीमेंट्स डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपनी सॉइल में, ठीक है। जैसे आपको पता होगा जो लहसुन, गार्लिक, ठीक है, गार्लिक में बहुत अच्छा अमाउंट में सल्फर होता है। तो अगर लेट्स से कोई गार्लिक उगा रहा है तो उसको अलग से ऊपर से सल्फर डालना पड़ेगा, बट क्योंकि अब नी सल्फर कोटेड यूरिया मिल रहा है या यूरिया गोल्ड मिल रहा है तो उसको अलग से गार्लिक के अंदर सल्फर डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी सॉइल के अंदर, ठीक है। तो ऐसे आप समझ सकते हो इसके एडवांटेज क्या है। नेक्स्ट है यूरिया बेस्ड सब्सिडी स्कीम। तो ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, has been extended for another three years till March 2025 to maximise indigenous production of urea to reach self sufficiency level by 2025। ठीक है, तो यूरिया पे जो सब्सिडी दी जा रही थी इसको फिर से और बढ़ा दिया गया है थ्री ईयर्स से, तो अब ये 2025 तक लागू रहेगी, तो ये पता होना चाहिए। और याद रखना ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर मतलब इसमें जो सारी की सारी फंडिंग लगती है वो सेंटर की तरफ से आती है, स्टेट को इसमें अलग से कुछ नहीं देना है। ठीक है, तो ये क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए हमारे पास यूरिया की हम लोगों ने बात कर लिया, लेकिन लेट्स से Phosphorus की अगर बात करें तो Phosphorus के लिए कौन सा हम फर्टिलाइजर यूज़ करते हैं, तो this is DAP, diammonium phosphate. ठीक है, तो शॉर्ट में लिखा होगा डीएपी, समझ जाना this is talking about phosphorus या फॉस्फेट। और फिर जो के है मतलब पोटेशियम, उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं म्यूरेट ऑफ पोटाश, एमओपी। ठीक है, तो यूरिया किसके लिए, नाइट्रोजन के लिए है, डीएपी किसके लिए, this is for phosphorus, and potash के लिए क्या है, तो पोटेशियम के लिए क्या है, it is muriate of potash. ठीक है, तो ये तीन कैटेगरीज ऑफ फर्टिलाइजर रहते हैं जो कि इंडिया के अंदर हम मेजरली यूज़ करते हैं फॉर मैक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी, ठीक है, या फॉर मैक्रो न्यूट्रिएंट पर्पसेस। अब अगर फर्टिलाइजर इंडस्ट्री की हम बात करें इंडिया के अंदर, तो it is the eight core, it is part of the eight core industry. ठीक है, एट कोर इंडस्ट्री को याद रखने का एक शॉर्ट फॉर्म क्या है, फर्न्स ट्रिपल सी। ठीक है, तो ये आठ कोर इंडस्ट्रीज निमोनिक से आप याद रख सकते हो। F fertiliser, E electricity, R जो है रिफाइनरी, नेचुरल गैस। ठीक है, तो ऐसे करके आपको तीन सारे जो कैटेगरीज हैं, आठ की आठ कोर इंडस्ट्रीज याद होनी चाहिए। एन जो है नेचुरल गैस है, एस स्टील है, फिर सी कोल है, और एक और सी जो है इसके अंदर सीमेंट है, और एक और सी क्या था,
सीमेंट। सीमेंट।
Crude oil.
नहीं, क्रूड ऑयल।
हाँ क्रूड ऑयल, करेक्ट करेक्ट। ये ऐसे आठ की आठ इंडस्ट्रीज आपको याद रखनी है।
क्रूड क्रूड ऑयल।
तो ये सारे जो है याद होने चाहिए, एट कोर इंडस्ट्रीज़ क्या है, राइट। इनका अलग से वो आईआईपी निकलता है, इंडस्ट इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। तो आपको पता है ये जो आठ कोर इंडस्ट्रीज़ है इसका इस आईआईपी के अंदर कितना वेटेज है, यू शुड नो 40.27% इनका वेटेज है इस आईआईपी के अंदर। ठीक है, तो हमें जब देखना होता है कि कंट्री के एट कोर इंडस्ट्रीज ग्रो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, तो हम ये आईआईपी को रेफर करते हैं और इसी के डेटा से हमें पता लगता है कि आईआईपी में कितना ग्रोथ हुआ है, तो हमें पता लग जाता है कि इंडिया का जो कोर मैन्युफैक्चरिंग है उसमें ग्रोथ हो रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ें पता होना चाहिए। अब बात करें यूरिया की या इन जनरल फर्टिलाइज़र की, तो आपको पता है फर्टिलाइज़र जो होते हैं हमारे एक एक्ट के अंडर आते हैं, this is called the essential services act. ठीक है, एसेंशियल सर्विसेज एक्ट मतलब इनका जो ट्रांसपोर्ट है, इसका जो स्टोरेज है, ये सब गवर्नमेंट रेगुलेट करती है under the essential services act of 1955।
ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा रेगुलेटेड है इंडिया के अंदर सारा Fertilisers Sector, मतलब गवर्नमेंट स्कीम्स के ऊपर डिपेंडेंट है या गवर्नमेंट इंसेंटिव्स के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है, पूरा का पूरा Fertilisers Sector. और कुछ चीज़ों में थोड़ा पार्शियल डीरेगुलेशन कर दिया, बट स्टिल काफ़ी हद तक गवर्नमेंट का इसमें रोल रहता है इन सभी फर्टिलाइजर्स कंपनीज़ के ऊपर या उसके सेल प्रोडक्शन वगैरह के ऊपर या उसकी सब्सिडी के ऊपर, ठीक है, तो ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें, इंडिया जो है in terms of fertilizer industry, India is the second largest fertilizer consuming country after China, ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, हम एग्रेरियन Economy भी हैं, तो हम सब सेकेंड नंबर पे सबसे लार्जर लार्जेस्ट फर्टिलाइजर का यूज़ करते हैं। We are third largest producer, ठीक है, तीसरा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। लेकिन आपको पता होना चाहिए, हम ये जो तीनों फर्टिलाइजर मैंने आपको पढ़ाए, दैट इज़ यूरिया, डीएपी और म्यूरेट ऑफ पोटैश, तीनों पे हम लोग इंपोर्ट डिपेंडेंट हैं, ठीक है। इन द सेंस कि चलो अगर यूरिया की माने तो यूरिया 80% हम लोग इंडिया में मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, ठीक है, इंडिया में यूरिया जो है 80% मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, केवल 20% या 15% के आसपास हमारी डिपेंडेंस जो है वो फॉरेन इंपोर्ट से आती है या फुलफिल होती है। लेकिन अगर बात करें डीएपी की तो अराउंड 50% हम लोग इंपोर्ट से अपने आप को सेल्फ सफिशिएंट बनाते हैं, ठीक है, या इन द सेंस कि उसके लिए 50% पे हम इंपोर्ट डिपेंडेंट हैं। और पोटैश या म्यूरेट ऑफ पोटैश की बात करें तो यहाँ पे तो ये नंबर और बड़ा हो जाता है, इट्स अराउंड ऑलमोस्ट 80 टू 90% हमारा जो डिपेंडेंस है वो फॉरेन इंपोर्ट से ही फुलफिल होता है, ठीक है। तो ये भी आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। हम यूरिया सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, उसका हम सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन भी करते हैं, बट स्टिल अभी भी सेल्फ सफिशिएंट नहीं हो पाए यूरिया के अंदर, ये पता होना चाहिए। इसके अलावा एक बहुत रीसेंट डेवलपमेंट हुआ था which was in the current affairs also. तो आप में से किसी ने सुना है नैनो यूरिया के बारे में? किसने बनाया नैनो यूरिया और क्या इसका यूज़ है? Any idea anyone?
होने पर।
इफको ने बनाया है और वही सफिशिएंसी सब एफिशिएंसी के लिए।
Yes, it's in a liquid form, comes in a bottle and one bottle is sufficient for one hectare of land. ऐसा कुछ था।
हम्म, वेरी गुड। तो मतलब मेजर मेजर तो आप लोगों का आइडिया है ही,
Yes, efficiency.
ठीक है। तो इफ्को ने बनाया है, which is one of one of the India's leading cooperative, ठीक है। इफ्को को तो आप जानते हो, कंपनी है। तो इन्होंने नैनो यूरिया बनाया। नैनो मतलब नैनो टेक का इस्तेमाल किया। नैनो मतलब टेन की पावर माइनस नाइन मीटर्स उस स्केल में चले गए। तो जब आपको पता है किसी चीज़ का सरफेस एरिया आप बढ़ा देते हो तो ऑब्वियसली बात है उसका एब्जॉर्प्शन एब्जॉर्प्शन सब चीज़ें बढ़ जाती हैं, ठीक है।
तो अब लेट्स से पहले हंड्रेड के जी ऑफ आपको यूरिया लग रहा था एक फील्ड के लिए, ठीक है, तो अब ये नंबर सिग्निफिकेंटली रिड्यूस हो जाएगा। ये नंबर जो है अब आपका काम शायद अराउंड, uh, लेट्स से टेन के जीज या फिफ्टीन के जीज में ही आपका पूरा का पूरा जो फील्ड था वो कवर हो जाएगा इससे, ठीक है। तो आपका यूसेज कम हो गया बट आपकी साथ साथ एफिशिएंसी भी बढ़ गई, ठीक है। कि आप कम यूरिया इस्तेमाल करो लेकिन आपकी एफिशिएंसी भी बढ़ रही है, मतलब इसका एब्जॉर्प्शन रेट भी बढ़ गया क्योंकि आपने साइज इतना छोटा कर दिया, ठीक है। तो साइज छोटा होने से एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो गया तो एफिशिएंसी भी इसकी इंक्रीज हो गई है। तो ये भी एक लेटेस्ट डेवलपमेंट था, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, Phosphorus Sector की बात करते हैं। तो अभी रिसेंट कुछ सर्वेज में और रिसर्च में पता लगा कि India is facing deficiency in obtaining phosphorus, ठीक है, Phosphorus लेने में हमें दिक्कत हो रही है। तो आप लोगों से एक सवाल रहेगा, नाइट्रोजन आपको पता है न्यूट्रिएंट साइकिल में नाइट्रोजन साइकिल के थ्रू वो आता है, which is a gaseous cycle, ठीक है। तो अगर हम बात करें Phosphorus साइकिल की, तो Phosphorus साइकिल को कुछ बता सकते हो इसके बारे में, जो हम एनवायरनमेंट इकोलॉजी में न्यूट्रिएंट साइकिलिंग पढ़ते हैं, तो किस टाइप की साइकिलिंग होती है Phosphorus की? Any idea anyone?
Rock cycle.
कौन सा साइकिल?
रॉक वाल।
हाँ करेक्ट, रॉक साइकिल है या सेडिमेंट्री साइकिल बोलते हैं इसको, ठीक है। सेडिमेंट्री साइकिल किस टाइप की साइकिल होती है? This is an imperfect cycle, ठीक है। तो एनवायरनमेंट इकोलॉजी से भी लिंक करना है, तो कोई भी सब्जेक्ट जो है वो अकेले साइलो में नहीं पढ़ना होता, राइट। जितना आप लिंकेजेस बैठाओगे उतना बेटर है आपके लिए, ठीक है। तो सेडिमेंट्री साइकिल होती है और this is an imperfect cycle in the sense इसमें जो न्यूट्रिएंट होते हैं काफ़ी समय के लिए जो साइकिल से बाहर चले जाते हैं, ठीक है, क्योंकि रॉक्स बन के वो कई सालों तक पड़े रहते हैं। और आपको ये भी पता होना चाहिए Phosphorus जो है पानी में डिजोल्व नहीं होता है, राइट। इनफैक्ट यूपीएससी ने एक बार ना Phosphorus पे ही सवाल पूछ लिया था फर्टिगेशन करके, Prelims में सवाल पूछा गया पिछले आई थिंक तीन चार सालों में ही पूछा गया था फर्टिगेशन, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए ये बेसिकली वाटर में डिजोल्व नहीं होता, इसलिए पानी के नीचे भी कई सालों तक रॉक की फॉर्म में पड़ा रहेगा, ठीक है। इसलिए सेडिमेंट्री साइकिल का एग्जाम्पल है, इम्परफेक्ट साइकिल का एग्जाम्पल है। और जो गैसियस साइकिल होती है वो जनरली परफेक्ट साइकिल होती है, बिकॉज वो फटाफट फटाफट एनवायरनमेंट में रोटेट करती रहती है, ठीक है। जैसे कार्बन साइकिल की बात करते हैं तो कार्बन हम लोगों ने जैसे सांस के थ्रू या छोड़ा, या फिर हमारी बॉडी भी में बहुत सारे कार्बन एटम्स के थ्रू बने हैं, राइट। लेकिन हम क्या होते हैं फटाफट हमारी जो बॉडी है वो डिकम्पोज करती है, हम लोग एक्सक्रीशन करते हैं, उन सबसे जो भी कार्बन हम लोग कंज्यूम करते हैं वो वापस एनवायरनमेंट में भी जल्दी जल्दी जाता रहता है। लेकिन ये चीज़ Phosphorus के केस में पॉसिबल नहीं है, वहाँ लंबे समय तक ये रॉक के फॉर्म में पानी के नीचे पड़ा रहता है, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। आ, वापस चलते हैं आगे।
तो India is the largest importer of phosphorus. Reason आपको पता है क्योंकि हमें हमारी कंट्री एग्रेरियन Economy है, उसमें हमें फर्टिलाइजर्स चाहिए और डीएपी जो डायमोनियम फॉस्फेट है उसके लिए हमें phosphorus का ज़रूरत पड़ता है एज रॉ मटेरियल, ठीक है। तो ज़्यादातर ये जो phosphorus है हम लोग इंपोर्ट से ही फुलफिल करते हैं अपनी कंट्री के अंदर। और कहाँ से सबसे ज़्यादा आता है तो वेस्ट अफ्रीका की जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पे कैडमियम लेडन डिपॉजिट्स हैं, तो आपको पता है कोई भी मिनरल जो होता है वो फ्रीली अवेलेबल नहीं होता है एनवायरनमेंट में, ठीक है, वो आपको किसी ना किसी और मेटल के साथ रिएक्टेड जो है वो ही मिलेगा, ठीक है। तो इस केस में जो कैडमियम लेडन डिपॉजिट्स होते हैं उसके अंदर phosphorus मिलता है। और कैडमियम क्या है, एक हैवी मेटल है, तो अगर जब इसकी माइनिंग करते हैं तो काफ़ी पॉइजनस होती है, ठीक है। इसके अलावा इंडिया में भी कुछ अमाउंट में मिलता है, बट मेजर इसके जो प्रोड्यूसर हैं those are Rajasthan and Madhya Pradesh, ये याद रखना है। इसके अलावा कुछ छोटे एरियाज में भी मिलता है but which is not very important, but देखने के लिए आपको पता होना चाहिए ललितपुर यूपी, मसूरी का सिंक्लाइन और कडप्पा बेसिन इन आंध्र आंध्र प्रदेश, ठीक है। इन रीजन्स में आपको थोड़ा बहुत अमाउंट में phosphorus मिल जाएगा, राइट। तो ये पता होना चाहिए। अब देखो बाकी आपको पता है कि कैडमियम लेडन डिपॉजिट्स में मिलता है, तो इसकी माइनिंग जो है बहुत ही टॉक्सिक हो रहती है और बहुत लार्ज अमाउंट में एनवायरनमेंट को डिग्रेड करती है, ठीक है। तो और क्या ऑल्टरनेटिव हो सकते हैं phosphorus को लेने के? तो देखो या तो हम कर सकते हैं प्रिसीजन फार्मिंग, या अभी जो कन्वेंशनल तरीके से आप जो यूरी जो फर्टिलाइजर्स को डाल रहे हो या अप्लाई कर रहे हो प्लांट्स में, उसकी जगह आप प्रिसीजन Agriculture का इस्तेमाल करो। बिल्कुल एग्जैक्ट सेंसर से आप पता लगाओ कि कितना एग्जैक्ट अमाउंट ऑफ आपको फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है और उसी हिसाब से उसमें पौधे के अंदर फर्टिलाइज़र दो, ठीक है। तो ये फर्टिगेशन वगैरह जो टेक्निक्स हैं वो सब प्रिसीजन Agriculture के अंडर ही आती है। इसके अलावा आप लो एग्रो इकोलॉजिकल अप्रोचेस का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा मिट्टी को पलट नहीं रहे हो, ठीक है, और सस्टेनेबल तरीके से Agriculture करो। इसके अलावा mining the urban sewage to produce phosphorus, तो ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है। आप क्या कर सकते हो, हमारा जो एक्सक्रीटा होता है, इनफैक्ट हमारी बॉडी जब हम बर्न करते हैं हमारी बॉडी को लास्ट में, तो उसमें से कोई पंद्रह बीस रुपये का phosphorus मिलता है, मतलब थोड़ा सा एडिशनल फैक्ट बता रहा हूँ। हमारी बॉडी में भी phosphorus रहता है, तो ऑब्वियसली बात है जब हम एक्सक्रीशन करेंगे, ठीक है, तो उसके अंदर भी आपको phosphorus निकाल सकते हो वहाँ से भी, ठीक है। अब लेकिन उसके लिए बहुत एडवांस टेक्निक्स लगेंगी जो अप्लाई करने की ज़रूरत है, बायो रिमीडिएशन और ये सब टेक्निक अगर हम करते हैं तो जाके हम phosphorus रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब स्टेप्स ले सकते हैं। इसके अलावा हम एल्गी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। एल्गी भी कई ऐसी एल्गी होती है जिसका अगर आप कल्टीवेशन करो एग्री का, एल्गी वगैरह का, तो उससे भी आप जो है phosphorus गेन कर सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे हम लोग phosphorus का जो इम्पोर्ट डिपेंडेंस है उसे कम कर सकते हैं और इंडिया में ही सस्टेनेबली phosphorus पैदा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए इसमें। <coughs> बाकी कंसर्न्स और हार्मफुल इफेक्ट मैंने बता ही दिया। आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखो माइनर,
सर मेरा एक डाउट था इसमें।
अ, आपने बताया कि ये पानी में डिजोल्व नहीं होता phosphorus, तो प्लांट कहाँ से एब्सॉर्ब करते हैं phosphorus न्यूट्रिएंट को या फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर्स?
जैसे आयरन भी तो नहीं डिजॉल्व होता ना, आयरन आयरन भी वाटर में नहीं डिजॉल्व होता, लेकिन फिर भी प्लांट एब्जॉर्ब करता है ना उसे, है ना।
हाँ।
मतलब छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं मिनरल्स को वो डिजॉल्व कर देता है पानी के साथ, वो ट्रैवल होके आ आ जरूर जाएगा ऊपर, लेकिन डिजॉल्व नहीं होगा पानी में। जैसे नमक होता है तो नमक डिजॉल्व हो जाता है पानी में, लेकिन आयरन के क्रिस्टल्स को डिजॉल्व करने की कोशिश करो पानी में, नहीं होता डिजॉल्व। है समझ में?
हाँ।
एंड हर न्यूट्रिएंट डिसॉल्व फॉर्म में ही नहीं मिलता ना।
दीप्ति मैम आपका आवाज़ काफ़ी लो आ रहा है, can speak little louder.
Am I audible?
हाँ बोलिए।
हाँ, मैं कह रही हूँ हर न्यूट्रिएंट डिसॉल्व फॉर्म में ही नहीं लेती ना प्लांट्स या फिर बॉडी भी।
करेक्ट। तो ये भी चीज़ें पता होनी चाहिए। देखो क्या क्या चीज़ें डिजॉल्व होती है। जैसे हम बोलते हैं विटामिन्स, हमारी बॉडी में विटामिन्स होते हैं, सभी को पता है। तो कोई बता सकता है कौन से विटामिन्स वाटर सॉल्यूबल होते हैं? बताओ भाई, बेसिक इन्फॉर्मेशन।
डी वाला डी वाला होता है ऑयल ऑयल सॉल्यूबल, बाकी डी और ई, बाकी सब वाटर सॉल्यूबल।
डी और ई वाटर सॉल्यूबल होते हैं,
दोनों फैट सॉल्यूबल होता है, फैट और बाकी सब वाटर।
ए डी के शायद ना, वो फैट्स है।
तो वाटर सॉल्यूबल देखो vitamin C हो गया और विटामिन बी हो गया।
Vitamin B and C.
ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और के हो गया और जो जो भी है सब, मतलब वही है बेसिकली डी और ई सिर्फ फैट सॉल्यूबल है, बाकी सब वाटर।
डी ई ए भी है, विटामिन ए शायद I think
ए किसमें है?
A D
नहीं है,
A B fat, we have four fat soluble vitamins.
E K fat soluble है।
ठीक है।
हाँ राइट, ये फैट सॉल्युबल है।
तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, देखो ये भी पता होना चाहिए, because again मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत हाई लेवल कोई चीज़ें हैं। जनरल आप आ, वो किताब है ना कौन सी एक ल्यूसेंट वगैरह पढ़ोगे तो उसमें ये बहुत बेसिक सी इन्फॉर्मेशन गिवन है, ठीक है। तो ये जनरल जनरल चीज़ें भी कभी कभी बेसिक्स ऑफ साइंस के अंदर पूछ लेता आपसे यूपीएससी भी, ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। आगे चलते हैं, कोई डाउट तो नहीं है ना बाकी किसी को इस पार्ट में?
और इसमें ये है ना, जैसे कि एनपीके है तो वो कहाँ कहाँ यूज होता है, तो जो नाइट्रोजन होता है वो प्लांट ग्रोथ में यूज होता है, और जो phosphorus है वो रूट ग्रोथ में, और जो पोटासियम है वो डिजीज रेजिस्टेंस के लिए यूज करता है प्लांट।
Very good. <clears throat> तो ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। देखो भाई लोग, हाँ बेसिक है, अगेन साइंस एंड टेक और इंटरलिंकेज ज़रूरी है इन टॉपिक्स के बीच में, तभी आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी। तो यूपीएससी कभी आपसे ऐसा नहीं पूछेगा कि चलो ठीक है आप ये क्वेश्चन जो है सिर्फ एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव में बताओ, वो आपसे घुमा के पूरा पूछ लेगा, आपसे उसकी एनवायरनमेंट साइड भी पूछ लेगा, आपसे उसकी लेट्स से economy साइड भी पूछ लेगा, ज्योग्राफी साइड भी, सब चीज़ें पूछ लेगा, कहाँ ये मिनरल मिलता है कहाँ नहीं मिलता। वैसे एक मल्टी लेयर्ड क्वेश्चन बनाया जा सकता है, ठीक है, तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, Minor Irrigation. तो ministry of Jal Shakti recently release the sixth census report on minor irrigation scheme. क्या है? सिक्स्थ सेंसस रिपोर्ट है ऑन Minor Irrigation स्कीम। ये जो पहला सेंसस है this started in the year 1986-87, ठीक है, मतलब ये रेफरेंस किया था 1986-87 और पहली बार पब्लिश किया गया था इन 1993, ठीक है। अब माइनर जो इरिगेशन है इसका थोड़ा बारे में देख लेते हैं। तो इरिगेशन प्रोजेक्ट्स को इंडिया में तीन कैटेगरीज में डिफाइन किया जाता है, मेजर इरिगेशन, मीडियम और माइनर, ठीक है। थ्री कैटेगरीज ऑफ इरिगेशन हो गया। इसमें मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स की बात करें तो ये यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा cultivable command area of more than 10,000 hectares है, मतलब एक बहुत बड़ा area which is more than 10,000 hectares. तो आप इमेजिन करो कि कितना बड़ा एरिया की बात हो रहा होगा, ऑलमोस्ट इसमें एक डिस्ट्रिक्ट वगैरह लेवल तक का या उससे भी ऊपर लेवल तक का हम लोग इरिगेशन बेसिकली फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पे अगर कोई प्रोजेक्ट बनाया जाता है, जनरली डैम्स वगैरह के थ्रू हम ऐसे मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, ठीक है, तो वो मेजर इरिगेशन में आएगा। फिर आपके पास मीडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट होंगे, तो यहाँ पे जो इरिगेशन है एरिया वो होगा between 10,000 hectares to 2,000 hectares. तो इसके बीच का अगर एरिया है जहाँ पे कल इरिगेशन हो रहा है तो उसे हम मीडियम कैटेगरी में डालेंगे, और अगर 2000 हेक्टेयर से लेस का एरिया को फोकस करें इरिगेशन के लिए तो this would be minor irrigation projects, ठीक है। तो अभी ये जो जल शक्ति ने जो अपना सेंसस रिपोर्ट निकाला है ये Minor Irrigation के लिए निकाला है, मतलब less than 2000 hectares of land area is irrigated, ठीक है। इरिगेशन मतलब पानी से सिंचाई करना, पानी आप पहुंचा रहे हो जिससे Agriculture हो सके तो उसे इरिगेशन बोलेंगे, ठीक है। अब सोर्सेज की बात करें Minor Irrigation प्रोजेक्ट्स में, तो यहाँ पे हम सरफेस वाटर भी लेते हैं और ग्राउंड वाटर भी लेते हैं, ठीक है। सरफेस वाटर तो जनरली रिवर्स या उसके कुछ छोटे रिवलेट्स हो गए उनसे आपको मिल जाएगा, और ग्राउंड वाटर पे भी फोकस रहेगा, राइट। जनरली हम लोग सरफेस का इस वाटर का इस्तेमाल करते हैं जब मेजर या माइनर प्रोजेक्ट्स की बात करते हैं, तो वहाँ पे बड़ी बड़ी नदियों को हार्नेस किया जाता है। लेकिन जब आप एक छोटे से एरिया के लिए ही इरिगेशन फैसिलिटी डेवलप करो तो वहाँ पे ग्राउंड वाटर का भी यूज़ हम लोग कर सकते हैं। तो Minor Irrigation की अगर बात करें तो this is as a sector whole is implemented by the state government and states have specific state specific schemes, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पे पॉलिटी का एंगल जुड़ जाता है। अगर इंटर स्टेट रिवर की बात आ रही है तो कौन सी लिस्ट में आती है, वो आती है लिस्ट वन में, ठीक है। इंटर स्टेट रिवर जो होती है वो लिस्ट वन में आती है, यानी यूनियन लिस्ट में आती है। लेकिन अगर कोई विद इन द स्टेट कोई इरिगेशन फैसिलिटी की बात हो रही है तो आएगी लिस्ट टू में, which is the state list.
ठीक है, तो ये एक तो पॉलिटिकली आपको ये चीज़ या एडमिनिस्ट्रेशन वाइज आपको पता होना चाहिए कौन सा किसका सब्जेक्ट है। तो Minor Irrigation किसके अंडर आता है, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है। तो यहाँ पे ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर की हम लोग बात करेंगे, राइट। अब ये जो स्कीम था, this was centrally sponsored plan scheme launch in 1987-88, ठीक है। Rationalisation of Minor Irrigation statistics, ये स्टैटिस्टिक्स कौन तैयार कर रहा है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट तैयार कर रही है। और क्योंकि आपको पता है ये जो Minor Irrigation का जो प्रोजेक्ट है ये बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे अगर सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ करना चाहती है तो वो स्टेट के थ्रू ही करेगा, ठीक है, वो खुद से एक्शन नहीं लेगा। तो इसलिए यहाँ पे सेंट्रली स्पॉन्सर्ड प्लान तैयार किया गया था इनिशियली, मतलब कुछ पैसा इसके लिए सेंटर देगा और कुछ पैसा स्टेट देगा, ठीक है। तो ये भी आइडिया आपको क्लियर होना चाहिए कहाँ पे सेंट्रल सेक्टर स्कीम होगा और कहाँ पे सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होगा। तो जब भी स्पॉन्सर्ड वर्ड सुनोगे तो याद रखना सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर कोलैबोरेट कर रहे हैं। तो ये जो rationalisation of minor irrigation statistic initially started as a centrally sponsored plan scheme, बाद में से सेंट्रल सेक्टर प्लान के तौर पे रख दिया गया under the development of water resources information system, ठीक है। तो सेंटर ने बोला कि चलो ठीक है, हम एक कॉम्प्रिहेंसिव वाटर रिसोर्सेज का एक इंफॉर्मेशन सिस्टम बनाएंगे, इसलिए हम इसके ऊपर सारा खर्चा करेंगे। तो then it came under a central sector plan. तो इसमें यह था कि हम एक कॉम्प्रिहेंसिव एक रिलायबल डेटाबेस बनाएं in the minor irrigation sector, ठीक है। अब डेटाबेस बनाने से क्या होता है, आपके पास इंफॉर्मेशन रहती है और उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे आप इफेक्टिव प्लानिंग और पॉलिसी मेकिंग कर सकते हो, ठीक है। तो ये रैशनल था कि क्यों गवर्नमेंट ने इसको सेंट्रल सेक्टर प्लान के थ्रू लॉन्च किया। अब की हाईलाइट्स की बात करते हैं।
सर ये
हाँ बोले।
सेंट्रल सेक्टर स्कीम जो होता है इसको इम्प्लीमेंट कौन करता है, सेंटर या स्टेट?
मोर और लेस देखो उसमें फंडिंग का तरफ से देखते हैं। अगर देखो ये है कि वो जो ऑब्जेक्टिव है वो स्टेट सब्जेक्ट में है, ठीक है। जैसे एक फंड मैं बताता हूँ, एक निर्भया फंड आप लोगों ने सुना होगा, वुमेन सिक्योरिटी के लिए एक निर्भया फंड हम लोगों ने बनाया था, याद ही होगा सभी को, निर्भया एक बहुत फेमस केस था, राइट। सो उसके बाद एक निर्भया फंड बनाया, ये फंड किसने बनाया, सेंटर ने बनाया, ठीक है। लेकिन वुमेन या जो लॉ एंड ऑर्डर वाला जो वुमेन प्रोटेक्शन या लॉ एंड ऑर्डर वाला जो सिचुएशन होता है वो स्टेट सब्जेक्ट होता है, ठीक है। तो वहाँ पे इंप्लीमेंट करने का काम जो है वो स्टेट का ही होगा, उसमें सेंटर आके ग्राउंड पे लॉज नहीं बना सकता कि भैया वुमेन के प्रोटेक्शन के लिए हम लोग पुलिस को ये आदेश दे दें, वो काम स्टेट का ही होगा, ठीक है। तो ये आपको दोनों पर्सपेक्टिव से देखना है कि एक तो वो सब्जेक्ट किसका है, ठीक है, और दूसरा फंडिंग जो आ रही है उसका कैसे यूटिलाइजेशन होगा। तो सेंटर हो सकता है कि कहीं पे हंड्रेड परसेंट फंडिंग कर दे, लेकिन उसका जो इम्प्लीमेंटेशन का काम होगा वो स्टेट करेगा।
आ रहा है समझ में? तो जो निर्भया फंड है उसको मैनेज कौन करता है?
हम्म।
उस फंड को मैनेज करता है ministry of finance. Let's say मैं हूँ दिल्ली गवर्नमेंट के चीफ मिनिस्टर बन गया लेट्स से मैं, ठीक है, और मैं चाहता हूँ वुमेन सिक्योरिटी के लिए मैं कुछ मेजर्स डिप्लॉय करूँ, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं बोलूँगा कि ये वाला कोई नया स्कीम मैं लेके आ रहा हूँ जहाँ पे वुमेन को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन या पुलिस स्पेशल पुलिस फोर्सेस जो है वुमेन ओरिएंटेड मिलेंगी, तो मैं क्या करूँगा, मैं सेंटर को बोलूँगा अपने इस फंड में से मुझे कुछ पैसा दे दो so that I can implement that scheme, ठीक है। तो वो मैनेज कौन कर रहा है वो फंड को, वो सेंटर कर रहा है, लेकिन उसको जो इंप्लीमेंटेशन का काम वो कौन कर रहा है, वो स्टेट कर रहा है, because at the end of the day वो जो काम है वो स्टेट सब्जेक्ट का है, ठीक है। सिमिलरली अगर लेट्स से सिचुएशन थोड़ा उल्टा हो जाता है, कोई ऐसा काम है जहाँ पे सेंटर का मेन रोल है, तो वहाँ पे वो सेंटर ही उसको देखेगा और सेंटर ही इंप्लीमेंट करेगा, ठीक है। या फिर अगर कहीं लगता है कि उसमें स्टेट का भी ओरिएंटेशन है या उसकी भी ज़रूरत है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट वो वाला जो पार्ट है वो डेलीगेट कर सकता है to the state government. Again polity का चैप्टर याद करो, सेंटर एंड स्टेट रिलेशन, वहाँ पे आप लोगों ने ये भी चीज़ें भी पढ़ा होगा, कुछ एक फंक्शन जो है सेंटर डेलीगेट कर सकता है स्टेट को to perform. Clear?
Yes sir.
Alright, आगे चलते हैं। अब हाईलाइट्स की बात कर लेते हैं Minor Irrigation सेंसस की। तो first census of water bodies it was conducted in convergence with the sixth minor irrigation schemes using the 2017-18 as a reference year. इससे एक नेशनल डेटाबेस बनाया जाएगा फॉर ऑल वाटर बॉडीज, ठीक है। तो चाहे कोई कुआँ है, कोई नदी है, कोई टैंक है, सबका एक डेटाबेस होगा। नेक्स्ट Minor Irrigation स्कीम की बात करें तो हमारे इंडिया के 695 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर 23.14 मिलियन Minor Irrigation स्कीम्स चल रही है, ठीक है, इंप्लीमेंटेशन पे है। और जो Minor Irrigation की अगर हम बात करें तो उसमें 94.8 मतलब ऑलमोस्ट मान लो 95% जो प्रोजेक्ट्स हैं वो ग्राउंड वाटर के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, ये पता होना चाहिए। इनफैक्ट आपको पता है हमारे Agriculture में 80% जो पानी यूज़ हो रहा है वो ग्राउंड वाटर यूज़ हो रहा है, ठीक है, वहाँ से भी आप इसको लिंक कर सकते हो। और केवल 5.2% जो है वो सरफेस वाटर का इस्तेमाल करें, मतलब नदियों का जो पानी हो गया या लेक्स का जो यूटिलाइजेशन होगा उससे हम लोग पानी का इस्तेमाल करें। बाकी 95% जो Minor Irrigation के प्रोजेक्ट्स हैं वो यूज़ कर रहे हैं ग्राउंड वाटर को, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा कौन से स्टेट में ये स्कीम चल रही है, तो उत्तर प्रदेश में है सबसे ज़्यादा minor irrigation scheme, followed by Maharashtra, MP and then Tamil Nadu. तो ये टॉप फोर स्टेट है जहाँ पे Minor Irrigation का काम चल रहा है। और इसमें भी अगर आप देखोगे तो आपको सबसे ज़्यादा इसमें डग वेल्स मिलेंगे, ठीक है, कुछ खोद के आपने कुछ वेल्स बना दिए, राइट। फिर और इसके बाद आपको शैलो ट्यूब वेल्स मिलेंगे, मीडियम ट्यूब वेल्स मिलेंगे और डीप ट्यूब वेल्स मिलेंगे। बट ज़्यादातर जो शेयर है इसमें डग वेल्स करेगा, मतलब लोगों ने खुदाई करके एक वेल बना दिया, ठीक है।
आगे चलते हैं। <clears throat> अब जो Minor Irrigation स्कीम्स है उसके अंदर इंक्रीमेंट हुआ है 1.42 मिलियंस का as compare to the fifth census. ठीक है, अब नंबर याद रखने की जरूरत नहीं, बस इतना याद रखना कि ये ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर Minor Irrigation स्कीम्स बढ़ी रही हैं और इनमें से ज़्यादातर जो Minor Irrigation स्कीम्स है दे आर प्राइवेटली ओन्ड, मतलब 97%, ऑलमोस्ट 97% यहाँ पे आपको जितने भी Minor Irrigation के जो स्कीम्स लॉन्च किए गए वो प्राइवेटली ओन्ड है, मतलब किसी प्राइवेट एंटिटी के अंडर रहे हैं। बाकी 3.4% जो है वो कम्युनिटी या पब्लिक ओनरशिप है। ठीक है, इसके अलावा नाइन एटीन परसेंट जो है वो women owned Minor Irrigation schemes है। ठीक है, जैसे कोई खेत है जहाँ पे लेट्स से वुमेन का वो खेत था, तो वहाँ पे वुमेन का ओनरशिप होगा उस Minor Irrigation स्कीम के ऊपर। ठीक है, जो भी उन्होंने कुआँ खुदवाया तो उस पर वुमेन का राइट होगा। तो यहाँ पे भी आप वही सेम पिक्चर देख सकते हो। अगर हम बात करें Agriculture में एज अ लेबर फोर्स, तो वुमेन का पार्टिसिपेशन इसमें अराउंड 43% या 38 से 43% के आसपास आपको देखने को मिलता है। तो इस टर्म, इसके लिए हम एक टर्म इस्तेमाल करते हैं which is called feminization of agriculture. ठीक है, क्या वुमेन Agriculture में पार्टिसिपेट करिए क्योंकि ये लो इनकम वाला एक सेक्टर है, और अगर देखा जाए एज अ लेबर फोर्स तो काम कर रही है, वहाँ पे उनका पोर्शन ठीक ठाक है, लेकिन in terms of ownership of the agriculture land वहाँ पे उनका परसेंटेज फिर से कम हो जाता है। तो इतना ही अराउंड 20% के आसपास फीमेल जो है वो ओन करती है Agriculture लैंड। ठीक है, वही सेम चीज़ आपको Minor Irrigation स्कीम में भी देखने को मिल रही है कि अराउंड 18% वुमेन एक्चुअली ओन करती है Minor Irrigation स्कीम्स को। ठीक है, तो this was about the Minor Irrigation scheme part. इसमें कोई डाउट, कोई क्वेश्चन किसी को? ऑलराइट, फिर आगे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखो, Bharatiya Beej Sahakari Samiti Ltd। ठीक है, तो एक कंपनी है which was established in the year 2023 to provide certified and scientifically prepared seeds to every farmer in the country, right? तो याद रखना ये एक अ, सहकारी मतलब कोऑपरेटिव है। ठीक है, सो एक कोऑपरेटिव हम लोगों ने बनाया है जिसका मेन एम ये है कि हम जो इंडिया के जो फार्मर्स हैं उन्हें सर्टिफाइड और साइंटिफिकली प्रिपेयर्ड सीड्स हम उन्हें प्रोवाइड करें ताकि उनकी जो Agriculture प्रोडक्टिविटी है वो इंक्रीज हो और उससे इन टर्न उनकी इनकम जो है वो इंक्रीज होगी। तो अब कोऑपरेटिव नाम में ही आ गया तो इसका मतलब ये बना होगा किसी कोऑपरेटिव एक्ट के अंदर। आपको पता होना चाहिए this that this was establish under the multi state cooperative society act 2002। ठीक है, तो अब आप लोगों से एक पॉलिटिकल क्वेश्चन फिर से रहेगा, कोऑपरेटिव्स कौन से लिस्ट के अंदर आते हैं? कोऑपरेटिव्स कौन से लिस्ट के अंदर आते हैं?
State list.
State list.
State list.
Right, and अगर मैं बोलूँ मल्टी कोऑपरेटिव्स, वो भी स्टेट लिस्ट,
सेंटर।
Union list.
कौन कर।
हाँ वो यूनियन लिस्ट में है, राइट। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ता है, एक सेंट्रल रजिस्ट्रार होता है, मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव आपको चलाना है तो एक सेंट्रल रजिस्ट्रार के पास जाके अपने कोऑपरेटिव को रजिस्टर कराना पड़ेगा। इसका मतलब ये कोऑपरेटिव मल्टीपल स्टेट में वर्क कर सकता है, ठीक है। और इसी के साथ साथ इंडिया ने अभी अपना एक नया multi state cooperative societies act 2023 भी लॉन्च कर दिया था, तो वो भी पता होना चाहिए। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है, जो ट्रेडिशनल सीड का जो कंजर्वेशन है उसको भी प्रमोट किया जाएगा, साथ में रिसर्च और जो आ, कोई भी नया उसके अंदर साइंटिफिक डेवलपमेंट है उसको भी प्रमोट किया जाएगा, ताकि अल्टीमेटली जो फार्मर्स हैं उनको बेटर सीड क्वालिटी मिले, जिससे उनका Agriculture प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो। अब इस स्कीम को या इस आ, कम, आ, ये जो कोऑपरेटिव हम लोगों ने बनाया, this is jointly promoted by the Indian Farmer Cooperative Fertiliser Cooperative Limited, IFFCO, जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था, फिर कृषक भारती कोऑपरेटिव लिमिटेड, फिर next National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India NAFED, next था National Dairy Development Board NDDB, और फिर लास्ट में National Cooperative Development Corporation NCDC। तो ये सारे कोऑपरेटिव्स जो हैं मिलकर प्रमोट कर रहे हैं या हेल्प कर रहे हैं इस Bharatiya Beej Sahakari Samiti Ltd की, राइट। तो ये पता होना चाहिए इसके बारे में, बाकी इससे ज़्यादा और कोई डिटेल इसमें काम की नहीं है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखो इसी से रिलेटेड टॉपिक है हमारे पास, that is Seed Certification. तो Seed Certification क्या है? बेसिकली हम जो फार्मर्स जो सीड अप्लाई करेंगे, राइट, जब वो बेसिकली बुआई करते हैं या फिर सोइंग करते हैं तो बेसिकली सर्टिफाइड सीड्स यूज़ करते हैं। ऐसे में ज़रूरी है कि जो भी सर्टिफाइड वो सीड्स लेके आ रहे हैं उनकी ऑथेंटिसिटी हो, वो एक्चुअली जो वो क्लेम कर रहे हैं उतने बेनिफिट्स फार्मर्स को प्रोवाइड करें, ठीक है। सो इसके लिए Seed Certification एक इंपॉर्टेंट पिलर रहता है in the entire agriculture ecosystem. तो यहाँ पे अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में क्यों है, because Ministry of Agriculture and Farmer Welfare ने लॉन्च किया साथी। तो साथी पोर्टल आपको बताना चाहिए, साथी नाम से बहुत और भी नंबर ऑफ पोर्टल्स हैं, तो आपको पहले तो पता होना चाहिए स्पेलिंग क्या है और उसका कंटेक्स्ट क्या है। तो इस केस में इसका कंटेक्स्ट Seed Certification से रिलेटेड है और किसने लॉन्च किया, तो मिनिस्ट्री ऑफ Agriculture ने लॉन्च किया। ये इसका फुल नेम है seed traceability and authentication and holistic inventory, ठीक है। तो ये एक सेंट्रलाइज ऑनलाइन सिस्टम है which will deal with the challenges of seed production, quality, seed identification and seed certification, ठीक है। तो कंपनी जो सीड बनाती है, राइट, उन वो कुछ क्लेम करते हैं कि हमारा जो सीड है वो इतनी इतनी प्रोडक्टिविटी देगा, लेकिन let's say वो जब फार्मर से अप्लाई करता है और वो सीड उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं देता, तो फार्मर के पास एक रेमेडी होनी चाहिए कि वो ट्रेस कर सकता है कि वो एग्जैक्टली सीड आया कहाँ से था, और फिर उस कंपनी के अगेंस्ट लीगल एक्शन लेने को उसको एम्पावर कर सके हम लोग। फॉर that reason हम लोगों ने ये साथी पोर्टल बनाया है। तो याद रखना है इसमें एक क्यू आर कोड रहेगा फॉर ऑथेंटिसिटी, कोई भी जो सीड पैकेट आप परचेज करोगे तो उस पर क्यू आर कोड मिलेगा। और ये पोर्टल बनाया किसने, तो this has been created by the National Informatics Centre in collaboration with Ministry of Agriculture on the theme of Uttam Beej Samriddh Kisan.
ठीक है। तो एन आई सी ये जो बॉडी है इसने ये बनाया है, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने बनाया है इस साथी पोर्टल को। और इसके अंदर जो भी कोई सीड है जिसके पास एक वैलिड सर्टिफिकेशन होगा, वो केवल एक वैलिड लाइसेंस डीलर जो है वही उन सीड्स को बेच सकता है, जिससे जो सेंट्रली रजिस्टर्ड फार्मर्स हैं उन्हें डीबीटी मिलेगा। डीबीटी मतलब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर मिलेगा जब वो सीड परचेज करेंगे किसी वैलिड लाइसेंस्ड डीलर से, ठीक है। तो अगर लेट्स से मैं कोई फार्मर हूँ और मुझे गवर्नमेंट की तरफ से और भी डीबीटी ट्रांसफर्स मिल रहे हैं, जैसे पीएम किसान भी एक डीबीटी ट्रांसफ़र है, तो मैं गवर्नमेंट के जो सेंट्रल रजिस्टर है उसके अंदर मेरा नाम है, तो अगर मैं किसी लाइसेंस डीलर से जाके सीड्स खरीदता हूँ, राइट, ये सर्टिफाइड सीड्स खरीदता हूँ, तो जब भी मैं सीड्स परचेज करूँगा तो उसका कुछ सब्सिडी जो है मेरे अकाउंट में डायरेक्टली थ्रू डीबीटी गवर्नमेंट जो है ट्रांसफ़र कर देगी। तो that is why this seed certification या Saathi portal has been in news, ठीक है। और इश्यूज क्या है सर्टिफिकेशन से रिलेटेड? पहले एक तो अनप्रिडिक्टेबिलिटी है demand of the certified seed, फिर इनका जो शेल्फ लाइफ होता है काफ़ी शॉर्ट होता है, मतलब एक जो सर्टिफाइड सीड्स होते हैं जनरली एक सीजन तक ही लास्ट करते हैं। आप उसको अगर लेट्स से अभी तो आपने क्रॉप ग्रो किया और उसमें से आपने बीज बचाकर अगले सीजन में उसे यूज़ करने की कोशिश करोगे तो आपको उतनी जो क्रॉप यील्ड है वो नहीं मिलेगी, ठीक है। जैसे सपोज आपने इस सीज़न बाजरा उगाया, ठीक है, अब आपने क्या किया, जब बाजरे को हार्वेस्ट किया उसमें से कुछ बाजरे के बीज बचा लिए, अब आप उसको नेक्स्ट टाइम जब वापस से सोइंग करोगे तो आपको उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं मिलेगी, ठीक है। सो इसलिए ये चीज़ ध्यान रखी जाती है। ये कंपनी जानबूझकर कई बार ऐसी ही सीड्स बनाती है जो कि केवल एक सीजन तक ही लास्ट करेंगे। Next, lack of certified seeds access, ठीक है, कि लोगों को उनका एक्सेस नहीं मिलता। और लास्टली एक lack of effective monitoring to control the seed quality, ठीक है, जो सीड क्वालिटी है उसको कंट्रोल करने के लिए ये साथी पोर्टल हमारी काफ़ी हेल्प करेगा, ठीक है। ये चीज़ें पता होना चाहिए। अब इसमें कुछ एडिशनल डिटेल है। पहला कि इंडिया के अंदर लीगल स्टेटस मिला हुआ है Seed Certification को through the act called enactment of seeds act 1966, ठीक है। तो इंडिया के अंदर जो Seed Certification है वो वॉलेंट्री है, बट उसका लेबलिंग कंपलसरी है, राइट। अगर आप कोई सीड बेचना चाह रहे हो तो अगर आप उस पर सर्टिफिकेशन चाहते हो तो वो वॉलेंट्री है, राइट। आप चाहते हो कि मैं अगर बेचना है और सर्टिफाई करके बेचना तो आप आपकी मर्जी है, आप उसे सर्टिफाई करवा लो, नहीं करवा के भी आप उसे बेच सकते हो। लेकिन एक चीज़ है, उस पर लेबल होना चाहिए, ठीक है। आप कौन सी क्या लेबल इन द सेंस कि आप किस चीज़ का सीड बना रहे हो और क्या उस पर क्लेम कर रहे हो कि वो कितना इफेक्टिव होगा कि नहीं होगा, ठीक है। लेबलिंग इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हमारा जो इंडिया के अंदर जो सीड का जो पूरा इकोसिस्टम है that has been also protected by the protection of plant variety and farmers right act. तो P P V F R act है 2001 का, उसके अंदर हम लोगों ने ये अथॉरिटी बनाई है P P V F R authority. और इसका काम क्या है कि ये इंश्योर करेगा quality seeds and planting material to the farmer, ठीक है। आपको याद ही होगा पेप्सिको का एक बहुत फेमस केस था पिछले तीन चार सालों में, जहाँ पे पेप्सिको ने आ, कुछ फार्मर्स के ऊपर एक लॉ सूट फाइल कर दिया था कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पे जो इन्हें आलू के जो बीज दिए थे उनके बेसिकली आलू उगाने के लिए फॉर the PepsiCo's Lay's product. तो उन्होंने क्या किया, उन आलूओं को बाहर मार्केट में बेचना शुरू कर दिया या और पर्पज़ के लिए उसे कल्टिवेट करना शुरू कर दिया था। तो उस लॉ सूट के अंदर ये P P F R act के अंदर फार्मर्स के पास ये राइट है कि वो कंजर्व कर सकते हैं कुछ प्लांट वेराइटीज़ को, उसको ग्रो कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये पता होना चाहिए आप लोगों को। इतने पार्ट में कोई डाउट, कोई क्वेश्चन किसी को?
सर इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था यूपीएससी में, पीपीवीएफआर अथॉरिटी से रिलेटेड कि अ, इंडिया में सीड का प्रोसेस पेटेंट अलाउड है या नहीं है।
हम्म, राइट, आया था ये वाला क्वेश्चन और आगे भी इम्पोर्टेंट रहेगा तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए। I
वी आर कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है? कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर है पीपीवीएफआर?
कॉमर्स मिनिस्टर के अंडर होगा ना?
नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ Agriculture है ना।
के
थिंक मिनिस्ट्री ऑफ एग्री था जहाँ तक मुझे याद आ रहा है।
हाँ, मिनिस्ट्री ऑफ Agriculture ही है। इसमें इन्वायरमेंट में भी ज्यादा पढ़ते हैं ना, तो उसमें कंफ्यूजन भी हो सकता है। लेकिन Agriculture है।
करेक्ट,
ओके ओके।
सर ने भी सही जोड़ दिया, कॉमर्स भी कंफ्यूज हो सकते हैं, तो याद रखना मिनिस्ट्री ऑफ एग्री ही है इस केस में। ठीक है, ऑलराइट, सो यस, ये वाला क्वेश्चन था, मैं डाल दूँगा अगर मेरे को मिलता है तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो और कोई डाउट, कोई क्वेश्चन किसी को?
सर पेटेंट वाला अलाउड है कि नहीं एक बार बता दीजिए।
पेटेंट इन द सेंस कि अगर आपने ना कोई नया इनोवेशन किया है तो अलाउड है, अदरवाइज सिंपली अगर आपने बस कोई सीड कंजर्व किया तो उसके ऊपर अलाउड नहीं है। ठीक है, तो एग्जैक्टली क्वेश्चन मुझे नहीं याद आ रहा। क्वेश्चन याद है क्या अमोद? एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या था?
एग्जैक्ट क्वेश्चन तो याद नहीं है सर, लेकिन मैं ना, डाल दूँगा ग्रुप पे।
ठीक है,
ओके सर। एंड सर ये अ, जो था ना ये मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटीज वाला मैंने सर्च भी किया था तो ये यूनियन लिस्ट में अ, दिखा रहा है, एक बार चेक कर लेना।
तो यूनियन लिस्ट में दिखा रहा है, ठीक है। हाँ, फिर तो यूनियन में होगा बिकॉज मल्टी स्टेट जो है आ, उसके ऊपर अभी रिसेंटली सेंटर ने एक्ट भी बनाया ना, तो अगर मल्टीपल स्टेट में एक्ट करता है तो फिर वहाँ पे यूनियन के जुरिडिक्शन में आ जाएगा।
हाँ।
पॉलिटी में शायद हम लोग
और सर इसी वजह से उन्होंने वो अ, सुप्रीम कोर्ट ने नाइन्टी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का फर्स्ट पार्ट इनवैलिडेट कर दिया था ना,
करेक्ट,
कि उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट से पर, बिना परमिशन लिए फेडरल स्ट्रक्चर को चेंज कर दिया, इसलिए उन्होंने वो स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटीज यूनियन के यूनियन जुरिस्डिक्शन के बाहर निकाल दिए थे। और फिर आरबीआई ने लॉ बनाया था कि अ,
राइट,
Single state cooperative banks RBI के जुरिस्डिक्शन में होंगे। उससे पहले वो I think registrar general of India के अंडर आते थे।
Registrar general of India, I think वो शायद सेंट्रल रजिस्ट्रार उसका अलग है। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आता है, जो सेंसस वगैरह का डेटा करता है। ठीक है, तो देखना पड़ेगा एक बार। तो शायद ये कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री भी अब सेपरेट हो गई है, है ना, आप लोगों को पता ही होगा 2021 में हम लोगों ने, हाँ वो अलग अलग एक मिनिस्ट्री बन गई, तो मे बी शायद वो जो रजिस्ट्रार है वो सेंट्रल या जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन है उसके अंडर होगा, वो देखना पड़ेगा एक बार।
हाँ हाँ उन्होंने कोऑपरेटिव मिनिस्टर भी बनाई है हाँ। Right right.
ठीक है गाइस, तो आज के लिए फिर यहीं एंड करते हैं। अ, बाकी जो भी डाउट वगैरह है वो क्वेश्चन वगैरह जो रह गया हम लोग डिस्कशन चैनल में डिस्कस करेंगे। Tomorrow will start with the food सब फूड स्टोरेज पार्ट। कोई डाउट तो नहीं है किसी को और कोई कन्फ्यूजन? ठीक है गाइस, फिर
सर वो स्टार्टिंग में पढ़ रहे थे हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, वो क्या था?
हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली ना बेसिकली एक टैक्स रिजीम बेसिकली बोल सकते हैं।
वो क्या होता है?
लाइक जैसे होता है ना कॉर्पोरेट हो गया, वैसे एक हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का भी कैटेगरी अवेलेबल होता है हमें। ठीक है, तो आप उसमें कुछ टैक्स रिबेट या कुछ डिफरेंट टैक्सेशन नॉर्म्स आपके ऊपर लगेंगे अगर आप हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली अपने आप को क्लेम कर रहे हो। होता है ना जैसे इंडिया में क्या है, जॉइंट फैमिली का एक कल्चर है, तो वो हिंदू अनडिवाइडेड।
हम्म।